नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। सो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे, हम लोग बहुत बढ़िया हैं। सो गाइस, आज है नौ फरवरी और अभी शाम का टाइम हो रखा था। आ, शाम का टाइम हो रखा है तो थोड़ा बहुत मैं फ्री थी। वैसे तो आजकल सीज़न चल रखा है तो दिन भर काम रहता ही है, तो अभी थोड़ा मैं फ्री हो रखी थी तो मैंने सोचा आज एक वीडियो बना लूँ। तो सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे पिछले ब्लॉगों में इतना सारा प्यार देने के लिए। मैंने एक दो हफ्ते पहले अपना फर्स्ट ब्लॉग डाला था तो उसमें आज वन के व्यूज़ कंप्लीट हो गए हैं। तो आज मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरे वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए होंगे। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सो गाइज, आज का टॉपिक बहुत ख़ास होने वाला है क्योंकि जो भी अब सीज़न चल गया है तो आप लोग जो भी नई शॉप खोलने की सोच रहे होंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी इससे। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो आज दिन में मुझे एक मैसेज आया था कोई रेणु देवी करके, तो वो कह रहे थे कि आप सामान कहाँ से लाते हो। तो आज का टॉपिक सामान कहाँ से लाती हूँ, कैसे लाती हूँ, क्या करती हूँ, ये सब कुछ के बारे में होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि मेरी शॉप खुले लगभग एक साल होने वाला है अप्रैल में। तो जैसे हर कोई, जैसे कोई भी cosmeticshop खोलना चाहता है तो उसके दिमाग में एक ही बात आती है कि सबसे सस्ता सामान दिल्ली सदर बाज़ार में मिलता है। तो ऐसे ही हमारे दिमाग में भी रहता था हमेशा, जब से हमने सोचा कि cosmeticshop खोलते हैं तो हम सोचते थे कि सिर्फ दिल्ली के सदर बाज़ार में ही सस्ता सामान मिलता है। तो हमने भी वही सोचा कि वहीं से लाते हैं सामान, और सब लोगों ने बोला कि वहाँ बहुत सस्ता मिलता है, दो रुपये की नेल पेंट ये वो सो जो भी है, जो लोग वो दिखाते हैं। और हमने भी यूट्यूब में तरह तरह की वीडियो देखी तो सारों में यही बताते थे कि दिल्ली से मतलब सस्ता सामान और कहीं नहीं मिलता है। तो हमने भी यही सोचा कि चलो वहीं सस्ता मिलता है और कहीं नहीं मिलता है। तो हमें इतना आइडिया भी नहीं था, लेकिन मेरे पापा वहाँ दिल्ली में जॉब करते थे सदर बाज़ार साइड ही। तो हम थोड़ा पापा ने सदर बाज़ार पूरी देख रखी थी, तो वहाँ कैसे लोग मिलते हैं, क्या है, कैसे सामान मिलता है, तो ये सब कुछ के बारे में पापा को पता था। तो हम भी यहाँ से सदर बाज़ार चल दिए और वहाँ मेरे भाई लोग भी रहते हैं, तो हम उनके यहाँ रहे, लगभग एक हफ़्ता वहाँ रहे। उसके बाद हमने एक हफ़्ते तक लगातार शॉपिंग की, क्योंकि जब स्टार्टिंग सामान लेते हैं तो हमें छोटी-छोटी चीज़ों से लेके बड़ी-बड़ी तक सारा कुछ लेना होता है। तो एक दिन में शॉपिंग तो हो नहीं पाती है और इतना आइडिया भी नहीं होता है कि क्या-क्या लेना है, क्या-क्या नहीं लेना है, कैसा लेना है। तो इसका कोई आइडिया नहीं था, क्योंकि मैंने पहले कभी cosmeticshop के बारे में, मतलब इस सामान के बारे में कभी कुछ मतलब वैसे यूज़ करते थे जो नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें होती थी, लेकिन ज़्यादा आइडिया कुछ तो जब नए नए सदर बाज़ार में गए तो एक तो वहाँ इतनी भीड़ और कुछ भी सामान का आइडिया नहीं कि वो कितना बोल रहे हैं, कितना मार्जिन होता है, क्या होता है, हमें कुछ भी आइडिया नहीं था। तो हम नए नए ऐसी एक, एक दो शॉप हमने देखी तो पता ही नहीं चल रहा था कि कहाँ से ले, क्या लें करके। तो ऐसे ही हम नई नई शॉप में घुस गए। तो सामान की तो खैर मैंने लिस्ट बना रखी थी, ऐसे ही यूट्यूब में वीडियो देख देख के जो भी था, जितना मुझे आइडिया था वो सारी लिस्ट मैंने बनाई थी कि क्या क्या लेना है, मेन मेन सामान जो भी था, तो वो लिस्ट बना के हम चल दिए थे। तो ऐसे ही हमने दो, तीन, चार दिन तक लगातार शॉपिंग की। तो इतनी भीड़ रहती है वहाँ, एक तो फटाफट से सामान छाँटना होता है, इतना टाइम होता नहीं है उनके पास कि मतलब तुम्हें बहुत टाइम दे देंगे, ऐसा कुछ नहीं। तो तुमसे कहते हैं कि फटाफट छाँटो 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 करके, क्योंकि भीड़ इतनी रहती है और लोग भी रहते हैं। तो अब हमने ऐसी जितना हमें समझ आता था उतना सामान हमने रखा और उसके बाद सबसे, चलो सामान में तो जितना मार्जिन था जो भी था वो हो गया, हमने ख़रीदारी कर ली वहाँ से। लेकिन उसके बाद जो सबसे ज़्यादा खर्चा आता है वो आता है ट्रांसपोर्ट का। यहाँ से जो लोग वीडियो दिखा दे दिखाते हैं ना यूट्यूब में, वो कहते हैं जीएसटी फ्री है, ट्रांसपोर्ट फ्री है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जैसे तुमने सामान की पूरी ख़रीदारी कर ली तो उसके बाद जो कार्टून में हम सामान भरते हैं उसका पैसा भी हमें पे करना होता है। उसके बाद जो टाट पत्ती चढ़ती है, उसके बाद जो ट्रांसपोर्ट तक तुम्हारा सामान ले जाएंगे उन पर सब के लिए मतलब हमें जगह जगह पर पेमेंट देनी होती है। और उसके बाद लगता है सबसे ज़्यादा पैसा ट्रांसपोर्ट में, क्योंकि वहाँ पर एक तो हमें जीएसटी देनी पड़ती है। जैसे चलो ज़्यादा नहीं भी दो, आपने तीस हज़ार का सामान लिया है तो उसमें से कम से कम आपको तीन चार पाँच हज़ार तक का जीएसटी भरना ही भरना पड़ता है। मतलब हमारे साथ तो यही हुआ था, क्योंकि हमें ज़्यादा आइडिया भी नहीं था और वो कह रहे थे कि बिना जीएसटी के मतलब सामान ऐसे जाता भी नहीं है अब, पहले से तो चले जाता था लेकिन अब नहीं जाता है। तो हमारे साथ यही हुआ और उसके बाद हमारा इतना पैसा लग गया हर ट्रांसपोर्ट में। जैसे हम एक कार्टून बनाते थे तो उसमें पाँच सात सौ रुपये तो हमारी वही ट्रांसपोर्ट का चार्ज लग जाता था। तो जैसे हम नए नए सदर बाज़ार में जाते हैं ना, वो लोग हमें देख के ही जज कर लेते हैं कि ये नए नए हैं यहाँ और या इनकी नई शॉप है, इन्हें कोई आइडिया नहीं है। तो इस चक्कर में भी वो हमें लूटते ही लूटते हैं, क्योंकि हमें तो कुछ नए नए में हमें ना कुछ आइडिया नहीं होता कि काजल में हमें कितना परसेंट कि काजल में हमें कितना परसेंट मिलता है, नेल पेंट कैसी मिलती है, लिपस्टिक कितनी मतलब कितनी सस्ती मिलती है, महंगी मिलती है, हमें कुछ नहीं पता। कोई पचास की बोले हम पचास दे रहे थे, कोई साठ की बोले साठ, तो जो भी जो रेट लग रहा था हमें कुछ आइडिया नहीं था। तो फाइनली सारा सामान वामान लेके हम आ गए और उसके बाद जैसे जैसे सामान ख़त्म हुआ ना, तो हम छोटी छोटी चीज़ों के लिए तो वहाँ जा नहीं सकते हैं। वहाँ तो ये है कि अगर तुमने एक दो लाख का सामान भरना है तो ही जाने में फ़ायदा है, वरना मुझे तो वो भी नहीं लगा। तो उसके बाद क्या हुआ, जब मेरा छोटा छोटा सामान ख़त्म होता था तो मैं नज़दीकी होलसेलर के पास चले जाती थी। तो उसके बाद जब मैं यहाँ लगभग अब अब तो आठ नौ दस महीने होने वाले हैं, तो जब हम यहाँ पूरी मार्केट घूमे तो फाइनली मैंने ये सोचा कि वहाँ दिल्ली जाने से अच्छा, इतना अपना टाइम वेस्ट करने से अच्छा, और इतना वहाँ डर भी रहती है, एक तो वहाँ इतनी चोरी डकैती होती है, तुम पैसों की डर, हर कुछ की डर रहती है। तो मैंने ये सोचा कि इससे बेस्ट तो अपने जो पास के होलसेलर होते हैं ना, उनसे सामान लाने में बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि वहाँ से हमें क्या होता है ना, बल्क बल्क में भी माल उठाना पड़ता है। और लेकिन यहाँ जो पास के होलसेलर होते हैं उनसे क्या होता है कि हम पाँच पाँच छः छः पीस या चार चार आठ आठ पीस, तो जैसे तुम रोज़ जाने लग जाओगे तो वो लोग भी पहचानने लग जाते हैं। तो तुम चार पीस छः पीस जैसे तुम्हारी मर्जी हो उस अकॉर्डिंग अपनी वैरायटी बना सकते हो। तो इससे बेस्ट मैं मैं भी आपको यही सजेस्ट करूँगी कि अगर आपको cosmeticshop खोलनी है तो सबसे पहले तो अपने जो पास के होलसेलर हैं ना, उन्हीं से सामान लेना। भले ही जब आपको cosmeticshop का सारा कुछ पता चल जाएगा कि क्या क्या होता है, कितना मार्जिन होता है, तो उसके बाद आप दिल्ली सदर बाज़ार का विज़िट कर सकते हो, लेकिन सबसे पहले आप नज़दीकी होलसेलर के पास ही जाना। एक तो ये होता है कि ना हमारे एरिया के जो होलसेलर होते हैं उन्हें पता होता है कि यहाँ क्या चलता है क्या नहीं चलता, तो वो गाइड भी कर देते हैं। लेकिन दिल्ली में क्या होता है, वहाँ तो सारी जगहों के लोग आते हैं, तो हर तरह का मतलब सामान रहता है, तो हम कुछ भी भर लेते हैं। इसलिए मेरे को तो सबसे बेस्ट जो भी एक साल में मतलब मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है, तो मैं सोचती हूँ कि सबसे अच्छा है अपने नज़दीकी होलसेलर के पास जाओ, फटाफट जाओ, टाइम की बचत हो जाती है और पैसों की बचत भी हो जाती है। अगर दो रुपये कम किसी में मिले भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसे, क्योंकि अगर हम यहाँ से दिल्ली जाएंगे तो कितना पैसा आना जाना ट्रांसपोर्ट सब कुछ में लग जाता है। उससे सबसे अच्छा होता है अपने पास में जाओ, क्योंकि होलसेलर जो भी होते हैं तीन चार किलो तीन चार किलोमीटर के नज़दीकी होते हैं, तो हमें ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं होता और अच्छे से अच्छा सामान भी आ जाता है। और अगर कोई सामान गलत भी आता है ना, तो नज़दीक तो हम बोल सकते हैं कि यार आपने पिछली बार गलत सामान दिया था, हमारा सही नहीं हुआ, मतलब इसमें कंप्लेन आई ये वो करके। लेकिन दिल्ली से अगर सामान लाते हैं तो उसमें कुछ बोल भी नहीं सकते, क्योंकि हम वहाँ जा नहीं सकते और उन लोगों को पता होता है कि छोटी छोटी चीज़ों के लिए यहाँ आएंगे नहीं। जैसे हम लोग सामान लाए ना, मेरी बहुत सारी जो हेयर पिन्स हैं वो ख़राब भी निकली, मेरी बहुत सारी जो बच्चों की हेयर पिन्स होते हैं वो बहुत सारी ख़राब भी निकली, जो अभी तक भी ऐसी की ऐसी पड़ी है। तो इसलिए बहुत सारी चीज़ों में हमें नुकसान भी हुआ। तो जो भी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था मैंने आपके साथ शेयर किया। तो अपने पास के होलसेलर के पास ही जाइए, यहाँ भी कॉस्ट में मतलब जिन जिन चीज़ों में मार्जिन होता है ना, थोड़ा दो तीन रुपये का फ़र्क जितना पड़ता है, वरना कुछ कुछ चीज़ों में तो मुझे ऐसा लगा कि वहाँ से अच्छा मुझे यहाँ मिल रहा है, क्योंकि वहाँ तो स्टार्टिंग गए थे तो उन लोगों ने भी थोड़ा बहुत हमें लूटा और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें भी ख़राब आई। तो आप भी अगर नई नई cosmeticshop खोलना चाह रहे हो तो प्लीज़ अपने नज़दीकी होलसेलर के पास जाइए और वहाँ से सामान खरीदिए। और उसके बाद अगर आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा कि आपको लगेगा कि एक बार दिल्ली का विजिट करना चाहिए तो तब करना, वरना पास के होलसेलर सबसे बेस्ट है। सो गाइज यही था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगी वीडियो। और अगर आपको कॉस्मेटिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताना और मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो बस इसी के साथ वीडियो को एंड करती हूँ और मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक bye bye, take care, good night.